हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है BPSC History का practice set 60 है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी लोगों को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाइयां। दोस्तों, आप अपने जीवन में हमेशा जो लक्ष्य आपने निर्धारित किया है उसको आप सफलतापूर्वक प्राप्त करें, यही हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन, जो एक नंबर से शुरू हो रहा है। क्वेश्चन है आपका, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? पुर्तगाली जो है, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ, ये आपको बताना है फ्रेंड्स। तो ऑप्शन ए है डियाज, ऑप्शन बी है Vasco da Gama, option C है अल्मीडा, ऑप्शन डी है अल्बुकर्क। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों अल्मीडा। जो अल्मीडा था वो पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में बना। तो आपको आंसर याद रखना है कि जो पुर्तगाली प्रथम वायसराय था उसका नाम अल्मीडा था, इसको याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए। भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय के रूप में फ्रांसिस्को डी अल्मीडा का आगमन हुआ। फ्रांसिस्को डी अल्मीडा का जो कार्यकाल है वो 1505 से 1509 ईस्वी तक है। तो भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय कौन था? तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था, ये याद रखिएगा। वह 1505 में भारत पहुंचा। 1509 ईस्वी में अल्मीडा ने टर्की, गुजरात तथा मित्र की संयुक्त मिस्र की संयुक्त सेना को पराजित कर द्वीप पर अधिकार कर लिया। दीव पर कब्जा के बाद पुर्तगाली हिंद महासागर में सबसे अधिक शक्तिशाली हो गए। उसने अंजदीव में किला बनवाया तथा पुर्तगालियों के हित में कोची की राजगद्दी के उत्तराधिकारी की समस्या का समाधान किया। आगे चलते हैं, आपका दो नंबर क्वेश्चन है और ये सब आपको अब जो वीडियो देखेंगे चार से पाँच सौ क्वेश्चन जो भी मिले आपको, तो वो सभी क्या होंगे कि modern history से रहेंगे, आधुनिक भारत से रहेंगे, जो एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्योंकि दोस्तों modern history का दोनों में पार्ट रहेगा, मतलब आपका जो 40 नंबर क्वेश्चन है उसमें भी पूछेगा और इसके बाद आपका जो है वो तो है ही, तो मतलब 10 क्वेश्चन वहाँ भी पूछता है। और आपका जो ये 40 नंबर अगर टीजीटी का कर रहे हैं तो 40 क्वेश्चन रहेगा, अगर PGT का तैयारी कर रहे हैं तो उसमें 80 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो दोनों अगर मान लीजिए 40 है तो 10 उधर 50 और इधर अगर 80 है तो 10 90 क्वेश्चन आपको मिलेगा। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण रहेगा वो आपका modern history ही रहेगा। तो इसको भी आपको ध्यान में रखकर modern history को ज़्यादा पढ़ना है अगर बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो। तो स्टार्ट करते हैं।
बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करता था? बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली नदी का प्रयोग कौन करता था, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है डच, बी है फ्रांसीसी, सी है पुर्तगाली, डी है अंग्रेज, ई है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आंसर हो जाएगा आपका सी पुर्तगाली। जो पुर्तगाली थे वो बंगाल के खाड़ी को समुद्री डकैती के रूप में, जो बंगाल की खाड़ी में, में समुद्री डकैती हेतु जो हुगली था, हुगली नदी, उसका प्रयोग करते थे कौन? तो पुर्तगाली। आपका आंसर सी सही हो जाएगा। इसका व्याख्या वही है, पुर्तगालियों द्वारा हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए अड्डे के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। आगे देखते हैं, तीन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित अंग्रेजों में निम्नलिखित अंग्रेजों में किसने किसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया? निम्नलिखित अंग्रेजों में से किसको जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है हॉकिंग्स, ऑप्शन बी है सर टॉमस रो, सी है एडवर्ड टेरी, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आंसर आपका हो जाएगा हॉकिंग्स। जो हॉकिंग्स था उसी को उसने क्या है, खान की उपाधि प्रदान किया था जहांगीर ने, ये याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए, हॉकिंग्स ईस्ट इंडिया कंपनी का एक कर्मचारी तथा व्यापारी था। वह बादशाह जहांगीर के नाम इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम का पत्र लेकर 1608 में सूरत पहुंचा था। वो सूरत आया था जब, तो वो किस लिए आया था? तो जो जेम्स प्रथम थे उनका एक पत्र लेकर जहांगीर के पास आया था 1608 में। अप्रैल 1608 में वह आगरा में मुगल सम्राट जहांगीर से भेंट की। जहांगीर ने हॉकिंग्स को 400 का मनसब तथा फिरंगी खां अथवा इंग्लिश खां की उपाधि प्रदान की। तो मनसब कितने का दिया था? 400 का। और उनके बाद दो उपाधियां भी दी, चाहे फिरंगी खां कह लीजिए चाहे इंग्लिश खां कह लीजिए। तो इस प्रकार खां की उपाधियां किसने दी है? तो जहांगीर ने हॉकिंग्स के लिए दी है, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं, भारत में 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री 1612 में कहाँ स्थापित की थी? ऑप्शन ए है गोवा, बी है बंगाल में हुगली, सी है आरकोट, डी है सूरत। तो पहली फैक्ट्री फैक्ट्री जो हुई थी सूरत, आप याद रखिएगा, सूरत में 1612 में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी सूरत में। व्याख्या देख लीजिए, कैप्टन विलियम हॉकिंस सूरत से मुगल दरबार पहुंचा। जो कैप्टन विलियम हॉकिंस था वो सूरत से कहाँ पहुंचा? मुगल दरबार पहुंचा। कब पहुंचा था? तो 1608 में पहुंचा था। किंतु सूरत में फैक्ट्री की स्थापना की अनुमति पाने में सफल नहीं हो सका। 1611 ईस्वी में पुर्तगालियों के विरोध के बावजूद कैप्टन मिडल्टन, कैप्टन जो मिडल्टन था, सूरत के समीप स्वालल्ली, स्वालल्ली पहुंचा और मुगल गवर्नर से वहां व्यापार करने की अनुमति पाने में सफल हो गया। कैप्टन बेस्ट द्वारा सूरत के बंदरगाह की विजय में पुर्तगाली एकाधिकार को निरंतरता को भंग किया। जो कैप्टन बेस्ट था, बेस्ट द्वारा जो सूरत के बंगाल, सॉरी, सूरत के जो बंदरगाह की विजय में पुर्तगाली एकाधिकार को क्या कर दिया? भंग कर दिया। इसके अलावा इसके बाद जहांगीर के शाही फरमान से अंग्रेजों ने सूरत में अस्थायी रूप से एक फैक्ट्री की स्थापना की। यहाँ से अंग्रेजों ने अपने व्यापार को देश के दूसरे भागों में फैलाया तथा शीघ्र ही अहमदाबाद, बुरहानपुर तथा आगरा में सहयोगी फैक्ट्री स्थापित की और अजमेर में भी किया था, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं पांचवा number question, Dutch East India Company ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की? फैक्ट्री पटना में किस वर्ष स्थापित किया था डचों ने, ये बताना है। 1601, 1632, 1674, 1651, सॉरी 1774, 1651, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आंसर हो जाएगा आपका बी 1632 में। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने पटना में जो अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी वह 1632 में की थी, ये याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए, वैसे तो पूरा पटना नहीं था लेकिन याद रखिएगा कुछ है इसमें, तो ये यहाँ पे देख लेंगे तो क्लियर हो जाएगा। पटना डिस्ट्रिक्ट गजेटियर इतिहास की किसी नामक पुस्तक, जैसे पटना की जो डिस्ट्रिक्ट होता है गजेटियर जो होता है उसमें, या इतिहास की किसी मानक पुस्तक अथवा अन्यत्र कहीं भी 1632 में पटना में डच फैक्ट्री की स्थापना का कोई हमें न, प्रमाण नहीं मिलता है, कोई प्रमाण हमें नहीं प्राप्त होता है। ऐसा जो घटना चक्र के वो भी लेखक मानते हैं और कुछ लोग मानते हैं, लेकिन किंतु बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा निरंतर यह प्रश्न पूछा जाता है और इसका उत्तर 1632 ईस्वी मानता है। जो बिहार लोक सेवा आयोग है इसका उत्तर क्या मानता है? 1632।
कुछ अप्रमाणित स्रोतों से यह प्राप्त होता है कि सर्वप्रथम डचों ने पटना कॉलेज की उत्तरी इमारत में 1632 ईस्वी में डच फैक्ट्री की स्थापना की थी। इसकी रुचि सूती वस्त्र, जो इनकी रुचि थी अंग्रेजों की, उनकी रुचि थी सूती रुचि सूती वस्त्र, चीनी, सोडा, अफीम आदि से संबंधित व्यापार में था। तो ऑप्शन भी याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है सिक्स नंबर, अच्छा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रथम कर्नाटक युद्ध का कौन सा तत्कालिक कारण था? तो कौन सा तत्कालिक कारण था? तो सिक्स का जो आंसर है दोस्तों वो डी के साथ जाएगा, अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाजों का अधिग्रहण। अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाजों का जो अधिग्रहण था वो प्रथम कर्नाटक युद्ध का तत्कालिक कारण था। व्याख्या देख लीजिए। कर्नाटक का प्रथम युद्ध जो 1746 से 1748 के मध्य चला था, ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध जो 1740 से प्रारंभ हुआ था का विस्तार मात्र था। कर्नाटक का जो प्रथम युद्ध था ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध जो 1740 में आरंभ हुआ था उसी का विस्तार मात्र था। गृह सरकारों की आज्ञा के विरुद्ध ही दोनों दलों, जिसमें अंग्रेजी और फ्रांसीसी थे, ने 1746 में युद्ध प्रारंभ हो गया। अंग्रेजों और जो फ्रांसीसी थी उनके जो मध्य था वो 1746 में युद्ध क्या हुआ, प्रारंभ हो गया। अंग्रेज कैप्टन वर्नेट के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना द्वारा कुछ फ्रांसीसी जहाजों पर एकाधिकार कर लेना युद्ध का तत्कालिक कारण था। प्रथम कर्नाटक युद्ध के समय ही कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन ने महफूज खां के नेतृत्व में महफूज खां के नेतृत्व में दस हजार भारतीय सैनिका सैनिकों को फ्रांसीसियों पर आक्रमण करने के लिए भेजा। कैप्टन पैराडाइज के नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना ने अध्यार नदी पर स्थित सेंट थोमे नामक स्थान पर नवाब को पराजित किया। यूरोप में युद्ध बंद होते ही कर्नाटक का प्रथम युद्ध भी समाप्त हो गया। ए ला सापला की संधि जो सत्रह सौ चौरासी में से ऑस्ट्रिया के जो ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध समाप्त हो गया तथा मद्रास अंग्रेजों को पुनः प्राप्त हो गया। कर्नाटक का प्रथम युद्ध सेंट थोमे के युद्ध के लिए स्मरणीय है। आगे चलते हैं, सात नंबर क्वेश्चन है, 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया? अंग्रेजों द्वारा जो वांडीवास का युद्ध था किसके खिलाफ लड़ा गया ये बताना है। फ्रांसीसी, स्पेन, मैसूर, कर्नाटक, ई उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आंसर हो जाएगा आपका ए फ्रांसीसी। तो 1760 में जो प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध हुआ था वह अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य हुआ था, इसको याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए, थोड़ा ये व्याख्या ज़्यादा होने वाला है तो हम एक एक युद्ध के बारे में थोड़ा थोड़ा जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। जैसे में अंबर का युद्ध जो अगस्त 1719 को हुआ था, सेवनटीन सॉरी 1749 को हुआ था। इसमें अंबर का युद्ध में क्या था? मुजफ्फर जंग, चंदा साहब तथा फ्रांसीसियों की संयुक्त सेनाओं ने बेलूर के समीप अंबर या आम्बुर नामक स्थान पर कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन को पराजित कर उसकी हत्या कर दी। मुजफ्फर जंग दक्कन का सूबेदार बन गया। इस उपलक्ष्य में उसने अपने हितकारी डुप्ले को कृष्ण नदी के दक्षिण भाग के मुगल प्रदेशों का गवर्नर नियुक्त कर दिया तथा उत्तरी सरकार के कुछ जो उत्तरी सरकार के कुछ जिले भी फ्रांसीसियों को दे दिए। इसके अतिरिक्त मुजफ्फर जंग की प्रार्थना पर एक फ्रेंच सेना की टुकड़ी बस्ती के नेतृत्व में हैदराबाद में तैयार कर दी गई। तो ये था अंबर का युद्ध जो अगस्त सत्रह सौ उनचास को हुआ था और इसमें मुजफ्फर जंग, चंदा साहब और फ्रांसीसियों की संयुक्त सेना थी जिसने क्या किया था, नवाब अब अनवरुद्दीन को पराजित कर उसकी हत्या कर दी। और इसके बाद वो क्या हुआ कि दक्कन का सूबेदार बना दिया गया जो था मुजफ्फर जंग। मुजफ्फर जंग जो था उसको सूबेदार दक्कन का बना दिया गया। ठीक है, आगे चलते हैं। प्लासी का युद्ध जो जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था, इसको सभी लोग जानते हैं कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था, तो जून सत्रह सौ सत्तावन को ये याद रखिएगा। तो अंग्रेजों तथा बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मध्य युद्ध के परिणाम स्वरूप अंग्रेजों का पूरे बंगाल पर नियंत्रण हो गया। जो प्लासी का युद्ध था, प्लासी के बाद सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का होता है, तो उसके पहले प्लासी का होता है। तो प्लासी के युद्ध में उसने कहाँ पर अधिकार कर लिया, तो पूरे बंगाल पर उसका नियंत्रण हो गया अंग्रेजों का। क्लाइव ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया। नवाब बनने के बाद मीर जाफर ने अंग्रेजों को उनकी सेवाओं के लिए 24 परगनों की जमींदारी से पुरस्कृत किया और क्लाइव को दो मतलब दो लाख चौंतीस हजार पाउंड की निजी भेंट भी दी। वांडीवास के युद्ध को देख लेते हैं जो जनवरी 1760 में हुआ था। वांडीवास युद्ध कब हुआ था? जनवरी सत्रह सौ साठ में हुआ था। जून में जो प्लासी सत्रह सौ फिर सत्रह में बक्सर का युद्ध हुआ था। तो इस तरह हम तीन चार युद्ध देख रहे हैं। अगस्त सत्रह सौ उनचास में अंबर का युद्ध हुआ था, उनचास में, पचास में एक कम अंबर का युद्ध हुआ। और फिर उसी के बाद अंबर के बाद युद्ध जो हुआ प्लासी का युद्ध हुआ सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। और इसके बाद वांडीवास का युद्ध जो हुआ वो 1760 में हुआ, बक्सर का युद्ध सत्रह में हुआ। तो वांडीवास के युद्ध को देखते हैं हम। अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों के मध्य ये जो वांडीवास का युद्ध हुआ था वो किसके मध्य हुआ था? अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों के मध्य युद्ध हुआ था। युद्ध में फ्रांसीसी पराजित हुए। ये जो अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य जो युद्ध हुआ था, इस युद्ध में फ्रांसीसी पराजित हो गए। अंग्रेज अंग्रेजी सेना का नेतृत्व सर आयर कूट ने, जबकि फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व काउंट डी लाली ने किया था। तो दो तथ्य यहाँ पे आते हैं कि वांडीवास का युद्ध कब हुआ था, तो जनवरी 1760 में हुआ था। किसके किसके मध्य हुआ था? तो अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों के मध्य हुआ था। तो अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया था आयरकूट ने, फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व किया था काउंट डी लाली ने। तो इस तरह कुछ तथ्य हैं, इनको आप याद रखिएगा। अब आता है बक्सर का युद्ध, जो अक्टूबर सत्रह में हुआ था। कब हुआ है? अक्टूबर सत्रह बक्सर का युद्ध। तो इसमें क्या था? मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला एवं मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना तथा अंग्रेजों के मध्य युद्ध में अंग्रेजी विजयी रहे। इधर जो अंग्रेजों के मध्य अंग्रेज तो एक तरफ थे, उसके उधर जो दूसरी पार्टी थी उसमें मीर कासिम थे, अवध के नवाब थे जिनका नाम शुजाउद्दौला था, फिर मुगल सम्राट थे शाह आलम द्वितीय। इन तीन लोग एक तरफ थे और अंग्रेज एक तरफ थे। इनके युद्ध में हुआ और जो युद्ध हुआ बक्सर का, उसमें क्या है, अंग्रेज जीत जाते हैं और ये तीनों जो संयुक्त सेनाएं हैं वो हार जाती हैं। इस युद्ध ने में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था। बक्सर के युद्ध ने प्लासी के निर्णय पर क्या कर दिया, मुहर लगा दी। तो ये थे आपके तीन युद्ध। पहले आपका जो पहला युद्ध था वो आपका अंबर का युद्ध था जो अगस्त सत्रह सौ उनचास में होता है। प्लासी का युद्ध जून सत्रह सौ सत्तावन में होता है। वांडीवास का युद्ध जनवरी 1760 में होता है। फिर इसके बाद है आपका बक्सर का युद्ध जो अक्टूबर सत्रह में होता है। तो सीरियल भी मिलाने के लिए कभी-कभी दे देता है, तो उसको आप नोट कर कर चलिए। अगला है, निम्नलिखित में से किस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों को स्वालल्ली स्वालल्ली लली स्वालली के स्थान पर हरा दिया था? अभी हमने ऊपर इसका जिक्र किया था। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी सही हो जाएगा, थॉमस बेस्ट ने। कौन? थॉमस बेस्ट आपका आंसर हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से किस अंग्रेजी अधिकारियों ने पुर्तगालियों को स्वालल्ली के स्थान पर हराया था? तो आंसर हो जाएगा थॉमस बेस्ट। बेस्ट है भाई तो बेस्ट दे रहा था। व्याख्या देख लीजिए थोड़ा सा।
1611 में पुर्तगालियों के विरोध के बावजूद कैप्टन मिल्टन सूरत के समीप स्वालल्ली पहुंचा। जो पुर्तगालियों के विरोध के बावजूद जो कैप्टन मिड मिडलटन था मिडलटन था वो सूरत के समीप स्वालल्ली पहुंचा और मुगल गवर्नर से यहाँ व्यापार करने की अनुमति लेने में सफल हो गया। कैप्टन बेस्ट द्वारा सूरत के बंदरगाह की विजय ने पुर्तगालियों एकाधिकार को निरंतरता को क्या कर दिया, भंग कर दिया। वो कौन था? तो कैप्टन बेस्ट था। तथा सूरत में अस्थायी रूप से एक फैक्ट्री स्थापित की। यहाँ से अंग्रेजों ने अपने व्यापार को देशों के दूसरे भागों में फैलाया और शीघ्र ही अहमदाबाद, बुरहानपुर, अजमेर, आगरा में सहयोगी फैक्ट्री स्थापित कर ली। आगे देखते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन और अच्छा क्वेश्चन है। उस उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। तो कहाँ होता था? तो आंसर आपका ये हो जाएगा बिहार। बिहार में होता था, इसको याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए। यूरोप वासियों को सर्व, सर्वोत्तम सोरा और अफीम बिहार से प्राप्त होता था। कहाँ से प्राप्त होता था? बिहार से प्राप्त होता था। दस नंबर क्वेश्चन, अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? बिहार, दक्षिण भारत, गुजरात, असम। तो आंसर क्या हो जाएगा? बिहार हो जाएगा। तो अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम हेतु प्रसिद्ध था? तो वो बिहार राज्य था। व्याख्या है, अंग्रेजी शासन के दौरान बिहार अफीम की खेती के लिए प्रसिद्ध था तथा इसका व्यापार ब्रिटिश सरकार द्वारा पड़ोसी देशों में किया जाता था। तो फ्रेंड्स, ये थे दस क्वेश्चन और उनके जो व्याख्या। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर दोस्त नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। एक बार दोबारा आप सभी लोग को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाइयाँ। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं, ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप लोग अपने लक्ष्य को जल्द से जल्द प्राप्त करें, जो भी आपका टारगेट हो, और अपने ज़िंदगी में आप खूब सफल हो, यही हमारी ईश्वर से प्रार्थना है। धन्यवाद साथियों, नमस्कार।